लॉकडाउन में कुछ खुले ना खुले, लेकिन सरकार ने पूरी संजीदगी दिखाते हुए शराब की दुकानें जरूर खोल दी हैं, जिसका नतीजा ये हुआ कि लोग जहरीली शराब पीकर मरने लगे हैं। इस मामले में सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात तो ये है कि ये शराब किसी अवैध दुकान से नहीं बल्कि लाइसेंसधारी अनुबंधित दुकान से खरीदी जाती है। शराब पीने के बाद से करीब पचास लोगों की मौत हो चुकी है, तो वहीं दो दर्जन से ज्यादा लोग गंभीर हैं। जानकारी के मुताबिक अब तक करीब पचास लोगों की मौत हो चुकी है। नमस्कार, मैं हूं खुशबू पांडे और आप देख रहे हैं News time nation की खास खबर। aligarh में एक अनुबंधित दुकान से खरीदी गई नकली शराब पीने से लोगों की जान जाने का सिलसिला जारी है। ये घटना लोधा थाना इलाके के करसिया गांव का है, जहां एक अनुबंधित ठेके से खरीदी गई देसी शराब पीने से दो लोगों की मौत हो चुकी है, जिनकी पहचान ट्रक चालकों के रूप में हुई है। उन्होंने बताया कि दोनों चालक aligarh टप्पल राजकीय राजमार्ग पर मौजूद एक गैस डिपो में काम के सिलसिले से गए थे। उनके मुताबिक जब तक पुलिस और जिले के वरिष्ठ अधिकारी मौके पर पहुंचे, तब तक सूचना मिली कि करसिया और आसपास के कुछ अन्य गांवों के छह अन्य लोगों ने भी शराब पीने के बाद दम तोड़ दिया है। धीरे धीरे अलग अलग इलाकों से शराब पीकर मरने वालों की खबरें आना शुरू हो गई। आनन फानन में पुलिस ने aligarh की सभी शराब की दुकानों को बंद करवा दिया। इतना ही नहीं, आबकारी विभाग ने शराब की जांच भी शुरू कर दी। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। वहीं दूसरी तरफ amethi जिले में आबकारी निरीक्षक नागेंद्र सिंह ने थाना मुंशीगंज के ग्राम उमराव सिंह का पुरवा और ग्राम गढ़ा माफी में छापेमारी करते हुए बाईस लीटर अवैध कच्ची शराब और छह सौ किलोग्राम लहन मौके पर नष्ट कर दिया। इतना ही नहीं, पुलिस कई लोगों के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर रही है। पुलिस के मुताबिक अगर ये कच्ची शराब बाजार में बिकने चली गई तो यकीनन इससे कई लोगों की जान जा सकती है। पुलिस के मुताबिक अगर ये कच्ची शराब बाजार में बिकने लगी तो यकीनन इससे कई लोगों की जान जा सकती है। इसी कड़ी में पड़ोसी जिला sultanpur भी अछूता नहीं रहा है। जी हां, बंधुआ कला थाना इलाके के ग्राम सभा बाबा का सगरा में पहुंचकर कच्ची शराब के कारोबार से जुड़ी महिलाओं को राशन बांटा गया, साथ ही उन्हें सरकार की योजनाओं के बारे में भी बताया गया। दरअसल एस पी डॉक्टर विपिन मिश्रा चाहते हैं कि जिले में अवैध और कच्ची शराब के कारोबार पर पूरी तरह से पाबंदी लग जाए और वो खत्म हो जाए।
बंधुआ कला थाना में बाबा का सगरा और उसके आसपास के जो गांव हैं वहां कच्ची शराब बनाने की काफ़ी शिकायतें रहती हैं और पुलिस तथा आबकारी विभाग द्वारा लगातार उस पर नज़र भी रखी जाती है। फिर भी चोरी छिपे शराब की घटनाओं के होने के पीछे मुख्य कारण है कि उनके पास कोई और रोजगार का ऑप्शन नहीं है। पुलिस की पहल पे एक तो उनको रोजगार, जो उत्तर प्रदेश सरकार की कल्याणकारी योजनाएं हैं, उनको रोजगार प्रदान करने के लिए जिलाधिकारी महोदय से अनुरोध कराया गया है और शीघ्र ही एक कार्य योजना के साथ हम लोग इस क्षेत्र में उतरेंगे। वहाँ के जो पीड़ित परिवार हैं इस तरह के, उनको रोजगार रोजगारोन्मुख सहायताएं और सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए हम लोग प्रयासरत हैं। साथ ही उस परिवारों को जो इस तरह की घटनाओं में शामिल रहते हैं उनको थाने पर बुलाकर और हिदायत भी की गई है। साथ ही उनको एक शपथ भी दिलवाई गई है कि वो इस तरह के अवैध कार्यों को न करें, वैधानिक तरीके से अपने रोजगार का अर्जन करें और अपने वैधानिक तरीकों से अपना आजीविकोपार्जन करें, ताकि उनके विरुद्ध कोई विधिक कार्रवाई करने के लिए बाध्य न होना पड़े।
लिहाजा पुलिस की एक टीम बाबा का सगरा पहुंची, जहां महिलाओं को सरकारी योजनाओं के बारे में जागरूक किया गया। पुलिस चाहती है कि जो कुछ भी aligarh में हुआ वो किसी भी हाल में sultanpur में ना हो पाए, जिसके लिए पुलिस ने कमर कस ली है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक और देख लाइक और फॉलो करें और अगर आप ये यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।